ओटी के अंदर फेस मास्क का क्या उपयोग है? ओटी के अंदर फेस मास्क के द्वारा एनेस्थीसिया दिया जाता है। इस प्रोसीजर में रोगी के नाक और मुँह को मास्क से कवर किया जाता है और इनहेलेशन गैसेज जैसे सीवो, आइसो, डेसो, नाइट्रस ऑक्साइड को पेशेंट को दिया जाता है, जिससे कि एनेस्थेटिक्स को मरीज़ को बेहोश करने में आसानी होती है। जब फेस मास्क का प्रयोग करते हैं तो इनहेलेशन गैसेज की मदद से आपके किसी भी पेशेंट को जल्दी से बेहोशी दी जा सकती है और उस मरीज़ को अपने दर्द से राहत मिल जाती है। यह सब कुछ फेस मास्क के बिना नहीं किया जा सकता और बच्चों के लिए तो ये काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन फेस मास्क को प्रयोग करते समय आपको कुछ सावधानियाँ भी रखनी पड़ती हैं, जैसे आपका मास्क पेशेंट की फेस को पूछी पूरी तरीके से सील करे। दूसरा, आप जो मास्क प्रयोग कर रहे हैं आपका पेशेंट उससे कंफर्ट होना चाहिए। फेस मास्क ओटी के अंदर बहुत ही ज़रूरी होता है और यह अलग अलग साइज़ के आते हैं। एडल्ट के लिए ती थ्री फोर फाइव नंबर्स का प्रयोग किया जाता है। बच्चों के लिए ज़ीरो एक दो नंबर के प्रयोग किए जाते हैं। ये ट्रांसपेरेंट बने होते हैं। ये ट्रांसपेरेंट इसलिए होते हैं कि अगर आपका पेशेंट प्रोसीजर के दौरान में वोमिटिंग कर दे तो आपको वो आसानी से दिख सके।